Hello and welcome to Giriraj Himachal. Giriraj Himachal channel पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम मई महीने के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन हैं वो सब डिस्कस करेंगे। यह वीडियो पार्ट में होगी and this is part one of May month. Video के अंत में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा, उस क्वेश्चन का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना है। तो चलिए जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले मई महीने के कुछ इंपॉर्टेंट डेज है वो हम देख लेते हैं। तीन मई को प्रेस फ्रीडम डे मनाया जाता है और वर्ल्ड अस्थमा डे भी तीन मई को ही मनाया जाता है। ये दोनों पूछे जाते हैं एग्जाम में अक्सर। वर्ल्ड अस्थमा डे का इस बार का थीम था closing gaps in asthma care. सात मई को मनाया गया वर्ल्ड एथलेटिक्स डे। आठ मई को मनाया जाता है वर्ल्ड रेड क्रॉस डे। आठ मई को ही मनाया जाता है वर्ल्ड थैलीसीमिया डे। ग्यारह मई को मनाया जाता है नेशनल टेक्नोलॉजी डे। ग्यारह मई उन्नीस सौ अठानवे को भारत ने पोखरण में न्यूक्लियर टेस्ट किया था, ठीक है। उस डे को डिक्लेयर किया गया है नेशनल टेक्नोलॉजी डे, ठीक है। बारह मई को मनाया जाता है international nurses day, Florence Nightingale के जन्म दिवस पर। अठारह मई को मनाया गया इंटरनेशनल म्यूजियम डे। इक्कीस मई को मनाया गया नेशनल एंटी टेररिज्म डे और इस बार इक्कीस मई दो हज़ार बाईस को मनाया गया आर्म्ड फोर्सेस डे। अक्सर मई महीने के थर्ड सैटरडे को ये मनाया जाता है। बाईस मई को मनाया गया international day for biological diversity. Theme था building a shared future for all life. तेईस मई को मनाया गया वर्ल्ड टर्टल डे। थीम था everyone to love and save turtle. इकतीस मई को मनाया गया नो टोबैको डे या फिर anti tobacco day. Anti tobacco day important है, एग्जाम में अक्सर पूछ लिया जाता है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन की तरफ। क्वेश्चन है, recently the state cabinet has approved to increase the honorarium of the president of Zila Parishad from rupees twelve thousand five hundred to how much. हाल ही में प्रदेश मंत्रिमंडल ने जिला परिषद के अध्यक्ष का मानदेय बारह हजार पाँच सौ से बढ़ाकर कितना करने को स्वीकृति प्रदान की है। देखिए, जिला परिषद के अध्यक्ष का मानदेय बारह हजार पाँच सौ रुपये से बढ़ाकर के कर दिया गया है पंद्रह हजार रुपये। इसको प्रदेश मंत्रिमंडल ने स्वीकृति प्रदान की है। इसके अलावा प्रदेश मंत्रिमंडल ने और भी निर्णय लिए हैं, जैसे शिमला जो क्षेत्र है उसके लिए विकास योजना को स्वीकृति दी गई है। जो शिमला क्षेत्र के निवासी हैं उनको अब अमृत योजना के तहत सुविधाएं मिलेगी। अमृत जो योजना है ये केंद्र सरकार की योजना है। इसके अलावा टांडा में बीएससी पैरामेडिकल में डिग्री कोर्स की 26 सीटों को बढ़ाकर के कर दिया गया है चौवन सीटें। और राजकीय आयुर्वेदिक स्नातकोत्तर महाविद्यालय पपरोला में पीजी विद्यार्थियों के स्टाइपेंड में आठ हजार रुपये की वृद्धि की गई है। इसके अलावा हिम केयर कार्ड है उसका जो रजिस्ट्रेशन है वो अब वर्ष भर होगा। इसके अलावा उसकी जो वैलिडिटी है वो तीन वर्ष के लिए कर दी गई है, ठीक है। अब आते हैं पंचायती राज संस्थाओं के निर्वाचित सदस्यों के मानदेय पर, ठीक है। तो प्रदेश मंत्रिमंडल ने उनका मानदेय बढ़ाने को स्वीकृति प्रदान कर दी है।
जैसे जिला परिषद के अध्यक्ष हैं उनका मानदेय बारह हजार पाँच सौ रुपये होता था पहले, अब हो जाएगा पंद्रह हजार रुपये। उपाध्यक्ष का मानदेय हो जाएगा आठ हजार रुपये से दस हजार रुपये बढ़ जाएगा। जिला परिषद के जो सदस्य होते हैं उनका मानदेय पहले होता था पाँच हजार रुपये, अब वो हो जाएगा छह हजार रुपये। पंचायत समिति की अगर बात करें तो पंचायत समिति के अध्यक्ष का मानदेय सात हजार रुपये से बढ़ाकर कर दिया गया है नौ हजार रुपये। पंचायत समिति के उपाध्यक्ष का मानदेय पाँच हजार रुपये से बढ़ाकर कर दिया है पैंसठ सौ रुपये और सदस्य का मानदेय पैंतालीस सौ रुपये से बढ़ाकर कर दिया है पचपन सौ रुपये प्रति माह। ठीक है, इसके अलावा जो ग्राम पंचायतें होती हैं वहां पर प्रधान निर्वाचित होते हैं। पंचायत के ग्राम पंचायत के जो प्रधान हैं उनका मानदेय पैंतालीस सौ रुपये था पहले, उसको अब बढ़ाकर कर दिया गया है पचपन सौ रुपये। उप प्रधान का मानदेय तीन हजार रुपये से बढ़ाकर कर दिया है पैंतीस सौ रुपये और पंचायत के जो सदस्य हैं उनका मानदेय पाँच सौ रुपये से बढ़ाकर कर दिया है छह सौ रुपये प्रति माह। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number two, which famous temple of Himachal Pradesh is being developed under the Prasad scheme of the Union Ministry of Tourism? Himachal Pradesh के किस प्रसिद्ध मंदिर को केंद्र सरकार के पर्यटन मंत्रालय की प्रसाद योजना के तहत विकसित किया जा रहा है? पिक्चर में आप देख पा रहे हैं माता श्री चिंतपूर्णी मंदिर। कमेंट बॉक्स में बताइए माता श्री चिंतपूर्णी मंदिर कहां पर स्थित है। ठीक है, तो इस मंदिर को विकसित किया जा रहा है केंद्र सरकार के पर्यटन मंत्रालय की एक योजना है जिसका नाम है प्रसाद। ठीक है, इस स्कीम के तहत इस मंदिर को विकसित किया जा रहा है। आइए इसके बारे में डिटेल में जान लेते हैं। देखिए, जो प्रसाद योजना है ये केंद्र सरकार की योजना है। इसके तहत महत्वपूर्ण तीर्थ और विरासत स्थलों का विकास किया जाता है। कैसा विकास? जो समावेशी हो, एकीकृत हो और वहां पर बेहतर बुनियादी ढांचे का विकास हो। इसके अलावा आजीविका, कौशल, स्वच्छता, सुरक्षा, पहुंच और सेवा वितरण पर इसका जो ऑब्जेक्टिव है वो केंद्रित है। ठीक है, योजना के तहत मां चिंतपूर्णी मंदिर में सुविधाओं के विस्तार पर लगभग चालीस दशमलव जीरो सात करोड़ रुपए खर्च किए जाने प्रस्तावित हैं। मंदिर में इस योजना को लागू करने के लिए सोलह सौ छियानवे वर्ग मीटर क्षेत्र की आवश्यकता है, जिसमें से एक हजार उनतालीस वर्ग मीटर क्षेत्र का अधिग्रहण कर लिया गया है। मंदिर में इस योजना के तहत तीन गेट बनाए जाएंगे, श्रद्धालु सुविधा केंद्र, रेलिंग, मंदिर की सजावट, ड्रेनेज सिस्टम का सुधार, शीशे की छत, तारों को अंडरग्राउंड करना आदि निर्माण कार्य किए जाएंगे। इसके अलावा रास्तों में सुधार, water ATM, three shade, solar light, कचरा प्रबंधन, ई टॉयलेट के निर्माण के साथ साथ अपशिष्ट प्रबंधन पर भी पांच दशमलव तीन छह करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। Question number three, in which district the electric vehicle manufacturing park will be set up in Himachal Pradesh? Himachal Pradesh में इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग पार्क किस जिले में स्थापित किया जाएगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो हिमाचल प्रदेश के ऊना जिले में इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग पार्क स्थापित किया जाएगा।
इसके लिए प्रदेश सरकार ने केंद्र सरकार से सहायता करने को भी प्रस्ताव भेजा है। ठीक है, Question number four, recently Chief Minister Shri Jairam Thakur has inaugurated the media centre of Himachal Pradesh. Where has this media centre been established? हाल ही में मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने हिमाचल प्रदेश के मीडिया केंद्र का लोकार्पण किया है। यह मीडिया केंद्र कहां पर स्थापित किया गया है? तो हिमाचल प्रदेश का मीडिया केंद्र हिमाचल भवन नई दिल्ली में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन एग्जाम में आने के चांस पूरे पूरे हैं। Recently Gram Panchayat Dahudi has been awarded Deendayal Panchayat empowerment award and child friendly Gram Panchayat award. ठीक है, तो दहुड़ी ग्राम पंचायत को दो अवार्ड से नवाजा गया है। एक तो है दीनदयाल पंचायत एम्पावरमेंट अवार्ड और दूसरा है चाइल्ड फ्रेंडली ग्राम पंचायत अवार्ड। ठीक है, Gram Panchayat Dahudi comes under which district? हाल ही में ग्राम पंचायत दहुड़ी को दीनदयाल पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार और बाल हितैषी ग्राम पंचायत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ग्राम पंचायत दहुड़ी किस जिले के अंतर्गत आता है? तो ये आता है हमीरपुर जिले के अंतर्गत। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर सशक्तिकरण पुरस्कार की बात करें तो इसमें मिलते हैं दस लाख रुपए पुरस्कार के तौर पर। वहीं बाल हितैषी ग्राम पंचायत पुरस्कार के लिए मिलते हैं पांच लाख रुपए, ठीक है, इनामी राशि के तौर पर। Question number six, Panchayat Samiti Nadaun has been awarded with which award recently? ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आने के चांस काफी ज्यादा है कि पंचायत समिति नादौन को हाल ही में किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दीनदयाल उपाध्याय पंचायती राज पुरस्कार। वेरी इंपॉर्टेंट। क्यों इंपॉर्टेंट है आगे मैं बताता हूं। देखिए, ये लगातार दूसरी बार है कि जब पंचायत समिति नादौन ने दीनदयाल उपाध्याय पंचायती राज पुरस्कार प्राप्त किया है। ठीक है, और राशि इसमें मिलती है 25 लाख रुपए की इनामी राशि पंचायत समिति को दी जाएगी और उम्मीद है कि अगले वर्ष भी पंचायत समिति नादौन राष्ट्रीय पुरस्कार जीतकर हैट्रिक लगाएगी। तो very important question. Question number seven, in which region of Himachal is namkeen halwa prepared on the occasion of Bishu festival? Himachal के किस क्षेत्र में बीशु त्योहार के अवसर पर नमकीन हलवा बनाया जाता है? तो बीशु त्योहार पर एक बड़ा सा आर्टिकल इस बार के गिरिराज समाचार पत्र में था, तो इसलिए हमने ये क्वेश्चन इंक्लूड कर लिया है। हिमाचल प्रदेश के कल्चर से रिलेटेड है। हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र में बीशु त्योहार के अवसर पर नमकीन हलवा बनाया जाता है? तो ये बनाया जाता है किन्नौर क्षेत्र में। ठीक है, डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। वास्तव में बीशु यानी कि बैसाखी उत्सव हिमाचल प्रदेश व पंजाब के कई क्षेत्रों में नए वर्ष के त्योहार के रूप में मनाया जाता है। इसे बसोवा के नाम से भी मनाया जाता है, खास करके मंडी में और चंबा जिले में। ठीक है, इसे बसोवा के नाम से मनाया जाता है। सतलुज घाटी में एक गांव है सोमा कोठी। ठीक है, सतलुज घाटी में सोमाकोठी एक गांव है जो कि मंडी जिले के करसोग उपमंडल के अंतर्गत आता है। ये एक धरोहर गांव है सोमाकोठी। इसका नाम पड़ा सुमीदेव पर। सुमीदेव मतलब सोमेश्वर महादेव। तो सोमेश्वर महादेव की ये पावन भूमि है जहां देवता का सतलुज शिखर शैली का बहुपिरामिडीय मंदिर कलात्मक वैभव का प्रतिरूप है। यहाँ पर वैशाख मास में पारंपरिक विशु मेले का भव्य आयोजन किया जाता है।
रामपुर बुशहर क्षेत्र में भी विशु त्योहार मनाया जाता है और इसको ठिरशु के नाम से भी जाना जाता है और इसके मनाने के पीछे महाभारत काल में पांडवों से जुड़ी मान्यता प्रचलित है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। इस त्योहार में स्वांग व झांकियां रात्रि भर निकाली जाती हैं। किन्नर प्रदेश के रिब्बा में राजा कंस की पूजा का विधान है, ये भी आप लोगों को याद रखना है। सुकेत क्षेत्र में इस अवसर पर माला नाटी नृत्य का आयोजन किया जाता है। बीशु के पर्व को हिमाचल में बैसाख मास के पहले पखवाड़े में मनाने की परंपरा है, परंतु कहीं-कहीं बीशु उत्सव ज्येष्ठ व आषाढ़ मास में भी आयोजित किए जाते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कि बैसाख मास के पहले पखवाड़े में ज्यादातर ये मना लिया जाता है, लेकिन कहीं-कहीं पर ज्येष्ठ और आषाढ़ मास में इसको मनाने की परंपरा है। Where is the religious place secret Amarnath cave located in Himachal Pradesh? धार्मिक स्थल गुप्त अमरनाथ गुफा कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मंडी के सुंदरनगर तहसील के धारली नामक स्थान पर। धारली नामक स्थान मंडी के सुंदरनगर तहसील के अंतर्गत आता है। यहाँ पर गुप्त अमरनाथ गुफा स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Kangra painting flourished during the reign of which ruler? Kangra चित्रकला किस शासक के शासनकाल में फली फूली? तो महाराजा संसार चंद कटोच, इनके शासनकाल में कांगड़ा चित्रकला फली फूली। ये थे विद्या और कला प्रेमी और कांगड़ा चित्रकला इन्हीं के समय में फली फूली थी। Question number ten, recently chief minister Shri Jairam Thakur met union home minister Shri Amit Shah to get tribal status for Hati community. Hati community is mainly related to which district? हाल ही में हाटी समुदाय को जनजातीय दर्जा दिलाने के लिए मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने केंद्रीय गृह मंत्री श्री अमित शाह से भेंट की। हाटी समुदाय का संबंध मुख्यतः किस जिले से है? हाटी समुदाय का संबंध मुख्यतः सिरमौर जिले से है, ठीक है, आप लोग याद रखेंगे। हाल ही में प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने हाटी समुदाय को जनजातीय दर्जा दिलाने के मामले में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी से मुलाकात की है। हाटी समुदाय की अगर बात करें तो सिरमौर जिले के चार विधानसभा क्षेत्रों में ये रहता है, जिसमें शिलाई, पोंटा साहिब, रेणुका और पच्छाद शामिल है। सिरमौर जिले के साथ उत्तराखंड की भी सीमा लगती है और उत्तराखंड राज्य में इस समुदाय को जनजातीय दर्जा प्राप्त है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट आप लोगों को याद रखना है कि हाटी समुदाय सिरमौर जिले के मुख्यतः चार विधानसभा क्षेत्रों में रहता है। और क्यों ये केस मजबूत है? क्योंकि सिरमौर जिले के साथ जो उत्तराखंड की सीमा लगती है वहां पर इस समुदाय को जनजातीय दर्जा प्राप्त है, ठीक है। Question number eleven, in which district the first science centre, first science centre of Himachal Pradesh has been built? Himachal Pradesh का पहला विज्ञान केंद्र किस जिले में निर्मित किया गया है?
इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कांगड़ा जिले में। कांगड़ा जिले में हिमाचल प्रदेश का पहला विज्ञान केंद्र निर्मित किया गया है। इसका उद्घाटन हाल ही में केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने किया है। यह विज्ञान केंद्र भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत national council of science museums द्वारा तैयार करवाया गया है। इसकी लागत रही है 9 करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which player from Himachal won the bronze medal in the national para table tennis competition held recently in Indore? हाल ही में इंदौर में आयोजित हुई राष्ट्रीय पैरा टेबल टेनिस प्रतियोगिता में हिमाचल प्रदेश के किस खिलाड़ी ने कांस्य पदक जीता है? पहले तो एक क्वेश्चन यही बन गया कि राष्ट्रीय पैरा टेबल टेनिस टूर्नामेंट कहाँ आयोजित किया गया? इंदौर में। इंदौर कहाँ है? मध्य प्रदेश में। ठीक है, तो यहाँ पर हिमाचल प्रदेश के पीयूष शर्मा ने कांस्य पदक जीता है। ठीक है, इनका संबंध किस जिले से है? इनका संबंध है शिमला जिले से। पीयूष शर्मा का संबंध है शिमला जिले से, ये भी आप लोगों को याद रखना है। पीयूष व्हीलचेयर पर टेबल टेनिस खेलने वाले हिमाचल प्रदेश के एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी हैं। ठीक है, question number 13, at which place of Himachal Pradesh was the Vyas film festival organised recently? हाल ही में हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर व्यास फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया गया? Very important question, Vyas film festival का आयोजन किया गया बिलासपुर में। ठीक है, महर्षि वेदव्यास की तपस्थली बिलासपुर, यहाँ पर पहली बार व्यास फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में प्रदेश भर से विभिन्न कलाकारों ने भाग लिया। व्यास फिल्म फेस्टिवल 2022 के दौरान हुई प्रतियोगिता के तहत डॉक्यूमेंट्री कैटेगरी में विरासत को पहला स्थान मिला है। वेरी इंपॉर्टेंट, अक्सर पहला स्थान ही पूछा जाता है एग्जाम में। ठीक है, डॉक्यूमेंट्री कैटेगरी में जो बेस्ट डॉक्यूमेंट्री है उसका अवार्ड मिला है विरासत को। ठीक है, दूसरा मिला है कहलूर सदियों से और तीसरा मिला है arts of trailer. Short film category की अगर बात करें तो पहला अवार्ड मिला है माइंडसेट शॉर्ट फिल्म को। शॉर्ट फिल्म की कैटेगरी में दूसरा स्थान मिला है नया जमाना को और तीसरा स्थान मिला है हाईटेक को। वहीं अगर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता की बात करें तो सोहन कपूर को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब मिला है खिताब मिला है। वहीं सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का खिताब मिला है नव्या पंत को। ठीक है, समापन के मौके पर विजेताओं को पुरस्कृत किया गया। तो इंपॉर्टेंट इसमें यही बनता है कि सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री इस फिल्म फेस्टिवल में कौन सी थी? विरासत। सर्वश्रेष्ठ शॉर्ट फिल्म कौन सी थी? माइंडसेट। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता अभिनेता थे सोहन कपूर और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री थी Navya Pant. Question number 14, where is the second astroturf hockey ground being built in Himachal Pradesh? Himachal Pradesh में दूसरा एस्ट्रोटर्फ हॉकी मैदान कहां पर बनाया जा रहा है? सिरमौर के माजरा में। सिरमौर के माजरा में हिमाचल प्रदेश का दूसरा एस्ट्रोटर्फ हॉकी मैदान बनाया जा रहा है। कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए हिमाचल प्रदेश का पहला हॉकी एस्ट्रोटर्फ मैदान कहां पर स्थित है। ठीक है, तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। Question number 15, Himachal's mountaineer and athlete Baljeet Kaur scaled the world third highest peak Kanchenjunga, to which district does she belong?
हिमाचल की पर्वतारोही और एथलीट बलजीत कौर दुनिया की तीसरी सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा को फतेह इन्होंने कर लिया है। इनका संबंध किस जिले से है? बलजीत कौर पर्वतारोही का संबंध है सोलन जिले से। ये क्वेश्चन हम पहले भी बहुत बार कर चुके हैं, लेकिन न्यूज में रहती हैं ये ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि हाल ही में इन्होंने कंचनजंगा जिसकी ऊंचाई है 8586 मीटर, इस चोटी को भी फतेह कर लिया है। ये जो कंचनजंगा पर्वत है ये दुनिया की तीसरी सबसे ऊंची चोटी है। ठीक है, इसके अलावा इन्होंने एक और रिकॉर्ड अपने नाम कायम किया है। क्या रिकॉर्ड है? अमर उजाला का ये आर्टिकल है और इसमें लिखा है कि बलजीत कौर एक महीने से भी कम समय में 8000 मीटर की ऊंचाई वाली चार पर्वत चोटियों को फतेह करने वाली पहली भारतीय पर्वतारोही ये बनी है। ठीक है, 8000 मीटर से अधिक ऊंचाई वाली चार पर्वत चोटियों को फतेह किया है इन्होंने एक महीने से भी कम समय में। ऐसा रिकॉर्ड कायम करने वाली ये पहली भारतीय माउंटेनियर हैं। फ्रेंड्स, इस बार के गिरिराज समाचार पत्र में कुछ वन लाइनर क्वेश्चन भी थे, वो भी हम देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, युद्धग्रस्त यूक्रेन से वहां रह रहे भारतीयों की सकुशल घर वापसी के लिए कौन सा अभियान चलाया गया? तो ऑपरेशन गंगा चलाया गया भारतीयों की सकुशल घर वापसी के लिए यूक्रेन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज किस नदी पर निर्माणाधीन है? विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज चिनाब रिवर पर बनाया जा रहा है। ये जो ब्रिज है ये जम्मू और कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में बनाया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद ने किस सर्वाधिक आयु के 125 वर्ष जिनकी आयु है योग गुरु को पद्मश्री से सम्मानित किया? तो योग गुरु स्वामी शिवानंद को भारत के राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद ने पद्मश्री से सम्मानित किया। इनकी आयु है 125 वर्ष। विश्व पृथ्वी दिवस 2020 का थीम क्या था? हमारे ग्रह में निवेश करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य ने पहली बार कार्बन न्यूट्रल फार्मिंग के लिए 2022-23 के बजट में धन का आवंटन किया है? तो केरल राज्य ने। Very important question. Next question है, वैदिक काल में किस यज्ञ में सुरा का प्रयोग किया जाता था? तो सोत्रामणि यज्ञ में सुरा का प्रयोग किया जाता था। कौन से ग्रह को सुबह और शाम का तारा कहा जाता है? तो शुक्र ग्रह को सुबह और शाम का तारा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौसम की भविष्यवाणी किसकी सहायता से की जाती है? भूस्तरीय उपग्रह की सहायता से मौसम की भविष्यवाणी की जाती है। ओलंपिक में भाग लेने वाली भारत की ओर से पहली महिला का नाम क्या था? पहली महिला का नाम मेरी लीला रो। भारत की तरफ से इन्होंने ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया था। ये पहली महिला थी जिन्होंने ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया था। राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस पर 29 अगस्त को। भारतीय सब्जी शोध संस्थान कहाँ स्थित है? वाराणसी में। देश के किस एकमात्र राज्य की भाषा अंग्रेजी है? नागालैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतमाला परियोजना में हिमाचल के किस क्षेत्र को शामिल किया गया है? नालागढ़ बद्दी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश बस स्टैंड प्रबंधन प्राधिकरण का गठन कब किया गया था? वर्ष 2000 में। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का प्राचीनतम आइस स्केटिंग रिंग कहां पर स्थित है? शिमला में। ठीक है।
फ्रेंड्स, अब आपके लिए आज का सवाल, इस सवाल का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना है। क्वेश्चन है, what percentage discount has been announced for women passengers in Himachal Pradesh Transport Corporation buses? Himachal Pradesh परिवहन निगम की बसों में महिला यात्रियों को किराए में कितने प्रतिशत की छूट प्रदान की गई है? ऑप्शंस आर 20%, 30%, 40%, 50%। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं, giriraj himachal आपके लिए लाए हैं online HPAS GS course. इसमें आपको GS paper 1, GS paper 2, GS paper 3 की तैयारी करवाई जाएगी। तो जल्दी से अप्लाई करिए इस कोर्स के लिए। कोर्स की डिटेल आपको हम दे देते हैं। हाई क्वालिटी कंटेंट इसमें आपको मिलेगा। कोर्स ऑनलाइन रहेगा, you can access the course from anywhere. Course की जो लैंग्वेज है वो रहेगी इंग्लिश, यानी कि कंटेंट आपको मिलेगा इंग्लिश में, लेकिन उसकी जो एक्सप्लेनेशन है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में की जाएगी। PDF available for each class, आपको हर क्लास की पीडीएफ मिलेगी, ठीक है। पूरा सिलेबस जो जीएस का है, एचपीएएस का, वो कवर किया जाएगा इसमें। बेस्ट ये रहेगा 2023, 2024 या 2025 के लिए। जो स्टूडेंट्स प्रिपेयर करना चाहते हैं उनके लिए ये कोर्स बेस्ट रहेगा। इसके अलावा इसमें आपको और क्या मिलेगा, डेडिकेटेड Telegram Channel, यहाँ पर आप अपनी क्वेरीज पुट कर सकते हैं। Course will be helpful in other HP exam also like HP SSC, HPU, HP TET etcetera. और कॉस्ट जो इसकी रहेगी वो बहुत कम रहेगी। पहला बैच है तो कॉस्ट केवल रहेगी एक हज़ार रुपये मात्र। एक हज़ार रुपये मात्र में आपको बहुत सारे सब्जेक्ट कवर किए जाएंगे। कोर्स की जो वैलिडिटी है वो रहेगी 24 महीने की, ठीक है। इसके अलावा हर सब्जेक्ट के कंप्लीशन पर आपको फ्री टेस्ट भी उस सब्जेक्ट से रिलेटेड प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। तो this course is best who are preparing for HPPCS 2023, 2024 और 2025। कोर्स में कौन कौन से सब्जेक्ट कवर किए जाएंगे? History, polity, geography, art and culture, Himachal GK, environment ecology, economics, disaster management, HPAS में काफ़ी वेटेज ये रखता है, science and technology, international relation etcetera. इसके अलावा अगर आपको और भी जानकारी चाहिए तो आप हमारी website www.girirajhimachal.com visit कर सकते हैं। वहाँ पर स्टोर सेक्शन में जाइएगा, वहाँ पर आपको इस कोर्स से रिलेटेड और भी जानकारी मिल जाएगी। सो जल्दी से ये कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। ज्वाइन करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। So friends, thanks for watching. इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।